नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर 10। आप सभी का स्वागत करती हूं मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरैक्शन में, जिसमें हम बात करेंगे सामाजिक विज्ञान के 10वीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए। और आप सभी के लिए हम एक बहुत ही रोचक विषय लेकर आए हैं। हमारा जो आज का शीर्षक है वो है the making of a global world, यानी कि इस विषय पे हम बात करेंगे। ये है भूमंडलीकृत विश्व का बनना। और आज हम बैठे हुए हैं, यदि हम बात करें मेट्रो सिटीज़ की, तो हम मेट्रो सिटीज़ की, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की सुविधाओं की बात करें तो क्या ये सुविधाएं हर प्रदेश में, हर क्षेत्र में एक जैसी है? और क्या आप वहाँ पर बैठे-बैठे अन्य जगह के लोगों से बहुत ही आराम से आप बात कर पा रहे हैं, आप उन सभी से मिल पा रहे हैं, आप जान पा रहे हैं उनकी संस्कृतियों के बारे में, उनके खान-पान के बारे में, रहन-सहन के बारे में। इन सभी बातों को हम आज के इस सत्र में विस्तार से जानने वाले हैं और आपको बताएंगे विस्तार से हमारे एक्सपर्ट जो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। आप हैं Dr_Harita Arora मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Renu ji, thank you so much.
Ma'am के बारे में आप सभी को हम बता दें कि मैम प्रिंसिपल हैं ईशानी सर्वोदय कन्या विद्यालय, जी ब्लॉक, साकेत, न्यू दिल्ली से। और कोई भी प्रश्न आपके मन में आ रहा हो बच्चों, तो आप अपने प्रश्नों को अपने तक ना रखें, हम तक ज़रूर पहुंचाएं। आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें ईमेल के माध्यम से भी अपनी सारी बातें, अपनी शंकाएं हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class tenth at the rate C I T dot N I C dot I N. और आप इन सभी माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। स्क्रॉल के रूप में आपके टेलीविज़न स्क्रीन पर जो चीज़ें चल रही हैं उन सभी ज़रियों से आप हमसे जुड़ सकते हैं, हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। और हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप हमसे जुड़ें। जब तक आप हमसे जुड़ते हैं हम आज का ये सत्र शुरू करते हैं। और हरिता मैम, हम आपके पास आएंगे। सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे, हम बात कर रहे हैं भूमंडलीकृत विश्व का बनना, तो इस बारे में और क्या आप बताना चाहेंगे हमारे बच्चों को कि आज इस सत्र में हम क्या पढ़ने वाले हैं?
देखिए, भूमंडलीकृत विश्व का बनना या the making of a global world, एक तो ये क्लास टेंथ का सोशल साइंस का चैप्टर थ्री है और इसके अंदर जो हम आज कवर करेंगे, जो हम बात करेंगे वो है कि आधुनिक युग से पहले यानी कि प्री मॉडर्न वर्ल्ड में भी क्या ग्लोबलाइजेशन था, फिर उसके साथ ही साथ उसमें रेशम मार्ग से क्या जो है उसका रोल रहा है इस ग्लोबलाइजेशन में, यानी सिल्क रूट का।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
साथ ही हम बात करेंगे कि इसमें जो ग्लोबलाइजेशन है उसमें खाने का, भोजन कैसे एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रेवल किया है।
हम्म।
और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि जब ग्लोबलाइजेशन होता है तो पूरी दुनिया सिमट करके एक दूसरे के जब करीब आ जाती है तो उसमें जीतना, क्योंकि ह्यूमन बीइंग है, उसका एक नेचर है कि नए नए एरियाज को कॉन्क्वेस्ट करने का, कॉन्क्वेस्ट के बारे में, बीमारी के बारे में और व्यापार के बारे में।
जी। हम्म। जी, तो ये तो आज की रूपरेखा रही और आपको पता चला बच्चों कि आज हम इस सत्र में क्या कुछ जानने वाले हैं और ये जानना अपने आप में बहुत ही रोचक और दिलचस्प है। मैम, यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे कि भूमंडलीकरण की या भूमंडलीकृत की जब हम बात करते हैं तो इसका क्या मतलब है?
हाँ जी, ग्लोबलाइजेशन या भूमंडलीकरण, क्वेश्चन बहुत अच्छा है आपका और बड़ा रेलेवेंट भी है।
हम्म। जी।
जो ग्लोबलाइजेशन है, आज हम बात करते हैं कि भाई ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, यानी ग्लोबल वर्ल्ड वहाँ भी है, ग्लोबल इकोनॉमी की बात करते हैं करंट में, तो ये ग्लोबलाइजेशन जो है या भूमंडलीकरण है, ये केवल आज का ही विषय नहीं है, मॉडर्न समय का ही नहीं है, प्राचीन समय से ही, चाहे यात्री हो, चाहे व्यापारी हो, या कोई धर्मोपदेशक है यानी पुजारी हो गया जो अपने रिलीजन का दूसरे वर्ल्ड में फैलाने के लिए आगे बढ़ रहा है, और तो ये सारे लोग एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और इंसान तो हमेशा से एक उत्सुक प्राणी यानी इंक्विजिटिव रहा है नई चीज़ों को जानने के लिए।
हम्म।
तो जब एक जगह से दूसरी जगह गए तो अपने साथ अपनी वैल्यूज़ को, अपने कल्चर को, अपनी स्किल को, अपने विचारों को, नए इन्वेंशंस को और उसके साथ साथ बीमारियों को भी एक जगह से दूसरी जगह लेके गए, यानी बीमारियों का भी आदान प्रदान हुआ अच्छी चीज़ों के साथ साथ।
जी। हम्म। तो ये तो बात हुई कि अगर हम बात करें भूमंडलीकरण की तो ये आज का चीज़ नहीं है, ये बहुत ही कंटेम्प्रेरी चीज़ नहीं है। आपने बताया कि ये बहुत पहले से है। तो मैम, जब हम समय में पहले जाएंगे तो हम आपसे ज़रूर जानना चाहेंगे कि कब से शुरू हुआ या कब से हमें इस चीज़ के उदाहरण या निशानियाँ मिलने लगी इतिहास में, और इसके अर्थ के साथ हम इस बात को और अच्छे गहराई से आपसे जानना चाहेंगे मैम।
हाँ जी, ये बड़ी ही इंटरेस्टिंग यात्रा रही है।
जी।
जैसा कि अभी आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये है हड़प्पा सभ्यता, यानी ये ट्रेड दिखाया है, ये वो सभ्यता है जो विश्व में पहली अर्बन सिविलाइजेशन इंडिया में सबसे पहले डिस्कवर हुई थी, जिसका टाइम पीरियड माना जाता है 2600 यानी 2600 बीसी से 1900 बीसी, यानी आज से हम बात करें तीन चार हजार साल पहले की।
हम्म। हम्म। जी।
अब आप यहाँ पर देखिए, ये जो मैप दिखा रहा है, ये मैप के अंदर, इस मैप के अंदर ये लोथल है गुजरात के पास, और यहाँ से जो है वो दूसरी तरफ मिडिल ईस्ट की तरफ दिलमुन हो गया, या दिल इधर दिलमुन है, ये ये देखिए, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दिलमुन, हम्म, ये है मगान, मगान जिसको आज का ओमान है ये, है ना, ये बहरीन, ये मेसोपोटामिया, इसकी कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन, और ये है हमारा इंडिया जहाँ से लोथल से ये पूरा व्यापार समुद्र के रास्ते होता था इनके साथ।
हम्म। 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 ओके। हम्म। ओके। हम्म।
और यहाँ पर आप ये सील देख, देख सकते हैं, ये आर्कियोलॉजिस्ट को मिली है, इसमें नाव बनी हुई है, यानी कि ये जो ट्रेड है ये आप सोचिए कितना पुराना और कितने समय से मनुष्य जो है इसका सहारा लेता रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
केवल यही नहीं, अब आप यहाँ पर ये देखिए, ये गोवा से मिलता है हमें, गोवा के संग्रहालय में दसवीं शताब्दी का ये है चित्र है, इसमें भी शिप बनी हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये शिप ही नहीं बनी है, इस शिप को चलाने के साथ, इस शिप से जुड़े हुए उस समय के क्या रोजगार थे, ये सब कुछ इस तरफ इंडिकेट करता है कि प्राचीन काल से ही ग्लोबलाइजेशन रहा है। एक और आपको उदाहरण दिखाती हूँ, ये देखिए, ये चाइना में चाइनीज केव पेंटिंग मिली है एट्थ सेंचुरी की।
राइट। हम्म। हम्म।
अब इसके अंदर देखिए बहुत कुछ इतिहास अपनी कहानी खुद कह जाता है। ये व्यक्ति है, पैदल जा रहा है, यह ग्रीन, ये पूरे पहाड़, उबड़ खाबड़ रास्ते, ये बीच में आप देख सकते हैं रुकने के लिए सराय होगी, कोई व्यक्ति घोड़े पर जा रहा है।
हम्म।
तो ये गुफा पेंटिंग जो है ये सिल्क रूट की है। और ये, ये जो सिल्क रूट है, ये देखिए आप, ये silk route first century CE से, अब यहाँ जो ब्लू से दिखाया गया है, ये ब्लू से ये इशारा कर रहा है समुद्र के रास्ते व्यापार।
ओके।
अब आप देखिए इंडिया, चाइना, ये साउथ ईस्ट एशिया, इधर से ये पूरा ये अफ्रीका तक या यूरोप, यानी पूरा ये सब एक दूसरे के साथ, चाहे भूमि मार्ग हो चाहे समुद्री मार्ग हो, इससे जुड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म।
और इसमें क्या होता था कि चाइना के, आज हम कहते हैं बॉन चाइना हमारे घर में होता है, बड़ा अच्छी मानते हैं, तो वो चाइनीज पॉटरी जाती थी इंडिया से और साउथ ईस्ट एशिया से।
हम्म। हम्म।
आप देखिए यहाँ से जो है हमारे मसाले बड़े फेमस रहे, कपड़ा बड़ा फेमस रहा, ये जाता रहा।
राइट।
और इसी बिजनेस के साथ जुड़ी हुई है चीज़ करेंसी का डेवलपमेंट।
हाँ।
आज हर कोई कहता है मालदीव जाना है, बड़ा खूबसूरत समुद्री जो है किनारा है, तो वहाँ मिलने वाली जो सिपिया कोड़ियाँ होती थी, ये इन सब से पहला शुरुआती रूप है करेंसी के डेवलपमेंट का।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें एक दूसरे के साथ इस तरह से जुड़ी हुई हैं और गुत्थम गुत्था हैं।
ओके, तो हम्म। तो यानी कि मैम अगर सीपियों की हम बात करें, आपने कहा कि करेंसी के तौर पर इसको आदान प्रदान किया जाता था। आपने सिल्क रूट दिखाया, आपने समुद्री रास्ता दिखाया और जो लाल रंग की रेखाएं थी मेरे ख्याल से वो स्थल वाला रास्ता था।
हाँ जी, हाँ जी।
तो सिल्क रूट के रास्ते से जिस समय पे बहुत ज़्यादा व्यापार किया जाता था और अ, हम देखें कि अलग-अलग देश के जो चीज़ें थी, जो मुख्य चीज़ें थी वो इधर-उधर जाती थी और व्यापार किया जाता था। मैम ये तो बात हो गई कि कब से शुरू हुआ और इसका क्या उदाहरण है वो भी आपने दिया और इतने अच्छे तरीके से उदाहरण दिया है, मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे बच्चों को बहुत ही अच्छा लगा होगा। यहाँ पर हम इसका असर जानना चाहेंगे मैम कि अपने भोजन पर और जीवन शैली पर भूमंडलीकरण का क्या असर पड़ा मैम?
देखिए, भूमंडलीकरण का जो असर है वो आप एक माइंड मैप के जरिए भी यहाँ देख सकते हैं स्क्रीन पर, बहुत क्लियरली।
हम्म। हम्म।
इस वैश्विक आवाजाही का यानी आने जाने का क्या असर हुआ। एक तो ट्रेडर्स गए, ट्रेडर्स के संग ट्रैवलर्स गए।
हम्म।
अब बुद्धिज्म की हम बात करते हैं, बुद्धिज्म विश्व के बाकी क्षेत्रों में इसी सिल्क रूट के माध्यम से तो फैला, और दूसरे एरियाज के अन्य धर्मोपदेशक वो वहाँ से यहाँ तक ट्रेवल करके हमारे यहाँ पर आए और अपनी चीज़ों को हमारे यहाँ पर उन्होंने पहुँचाया।
हम्म।
इसके साथ ही साथ किसका और ट्रैवल करता है? पूंजी, कैपिटल भी ट्रैवल करती है।
हम्म।
उस कैपिटल की ट्रैवलिंग के साथ साथ मूल्य, मान्यताएं, अपने कल्चर, दूसरे कल्चर से जाकर के मिक्स होना, उसके साथ ही साथ मान लीजिए एक व्यक्ति के पास एक तरह का हुनर है तो वह अपने उस हुनर को लेकर के जब दूसरी जगह जहा तो वहां उस हुनर और विचारों का आपस में आदान प्रदान हुआ। आविष्कार, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको उदाहरण दूं, कागज जो था बहुत समय तक चाइना ने अपने उसको सीक्रेट रखा कि पेपर का पता ना लगने पाए वर्ल्ड को, लेकिन जब वर्ल्ड को पता लगा तो वो भी एक तरह का रेवोल्यूशन था कि पेपर में जो है आने से बहुत सारे विचार दूसरे लोगों तक पहुंच उनकी बनी, बीमारियों और कीटाणुओं का भी फैलाव हुआ।
जी। हम्म।
तो अच्छी चीज़ों के साथ साथ हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, अच्छा और बुरा, दोनों चीज़ें हुई हैं। और भोजन के क्षेत्र में तो काफ़ी ही गतिशीलता आई, वैरायटी आई है।
हम्म। हम्म। जैसे मैम?
जैसे भोजन के क्षेत्र की अगर मैं बात करूं, खाना जो है वो अपने आप में, आज हम कहते हैं ना नॉर्थ इंडिया के अंदर हम बहुत कुछ डोसा, इडली, कुछ पंजाबी फ्लेवर डाल दिया, सबने अपने अपना फ्लेवर उसमें मिक्स करके हम लोग एक नई तरह की डिश को तैयार कर लेते हैं।
हाँ, हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो उसी तरह से नूडल्स जो हैं वो चीन से यूरोप में पहुंचे और वहाँ स्पेगेटी हो गई।
हम्म। हम्म।
अब आप पूछिए देखिए डिफरेंस बहुत माइनर सा है कि नूडल्स के अंदर जो है शायद अंडे का थोड़ी सी मात्रा होती है और जो स्पैगेटी है वो होल व्हीट की बनी हुई होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसी तरह से पास्ता आज हमारे बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं, ग्लोबलाइजेशन है।
हम्म। हम्म।
पास्ता अरब से जाकर के यूरोप के अंदर पहुंचा।
हम्म।
इसके अलावा आप देखिए मिर्च, आज हम हमारा हरी मिर्च ना हो तो खाना खाने का दिल नहीं करता।
जी।
हरी मिर्च है, टमाटर है, पाइनएप्पल है, शकरकंदी है।
हम्म। हम्म। कुछ ऐसी जो चीज़ें सिर्फ हमारी ही हैं, जो हम मसालों के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। जी।
हाँ नहीं, ये सारे जो हैं जिनकी मैं बात कर रही हूँ आपसे, ये आलू अमेरिका से आलू है, पाइनएप्पल है, मूंगफली है, मक्का है, शकरकंदी है, ये सारा अमेरिका से यूरोप और इंडिया में आया।
हम्म। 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 हम्म।
अब आलू एक अपने बारे में क्या है आलू, आज हमारे हर खाने में आलू होता है, पर ये आलू ने एक बड़ी क्रांति ला, ला दी।
हम्म। जी। हम्म।
कैसे क्रांति लाई कि आलू खाने में तो भाई कार्बोहाइड्रेट होता है, अगर हम इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच की हमारी एनईपी भी बात करता है, आलू में कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट हमें इंस्टेंट एनर्जी देता है।
हम्म। हम्म।
तो कार्बोहाइड्रेट जब आलू भाई यूरोप के अंदर लोगों ने खाया, गरीब लोगों ने, तो आलू उनकी स्टेपल डाइट हो गई। उस आलू से इंस्टेंट एनर्जी मिलती थी, उससे उनकी लाइफस्टाइल बेहतर हो गया, उनकी एवरेज एज जो है वो बढ़ गई।
हम्म।
एवरेज एज बढ़ी तो उससे और एनर्जी उन्हें ज़्यादा मिली।
हम्म।
उस एनर्जी का कहाँ इस्तेमाल हुआ? प्रोडक्शन को बढ़ाने में। तो आप ये देखिए, जहां एक तरफ एक आलू आया, उससे जो है खाने से केवल लोगों की एनर्जी लेवल ही नहीं बढ़ा, उसने सीधे सीधे इकोनॉमी को भी प्रभावित किया कि उससे जो है वो प्रोडक्शन भी बढ़ गया।
हम्म। हम्म।
और आप देखिए इतना उसके ऊपर डिपेंडेंसी हो गई आलू के ऊपर कि जब 1845 से 1849 के बीच में आयरलैंड में अकाल पड़ता है आलू का, इसमें 10 लाख लोग भुखमरी से मर गए।
हम्म। ओह।
अब आप ये यहाँ पर ये NCERT से ही लिया हुआ आपका चित्र है, देख सकते हैं माँ है उसी अकाल के दौरान ये नीचे खोद रही है और बच्चे ढूंढ रहे हैं कुछ खाने को मिल जाए हमें यहाँ से, उस आलू की उम्मीद में।
हम्म। हम्म।
तो देखिए खाने से ही कितनी बड़ी क्रांति जो है आगे बढ़ करके आ जाती है।
हम्म। जी, तो मैम ये तो बात हुई खाने की और कि भूमंडलीकरण का क्या असर रहा, क्या प्रभाव पड़ा और सब तरह की चीज़ों पर इसका असर पड़ा है। और हम ये नहीं कहते सिर्फ हम पे पड़ा है, बल्कि विश्व के अन्य हिस्सों में भी हमारा असर पड़ा है कहीं ना कहीं। तो यहाँ पर मैम हम संस्कृति की बात करेंगे। अभी तो हमने भोजन भोजन और जीवन शैली की बात की और इसके बाद हम संस्कृति की बात करेंगे कि संस्कृतियों पे क्या-क्या असर पड़ा, ये हम आपसे जानना चाहेंगे और ये जानना मुझे लगता है बहुत ही रोचक रहेगा मैम।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
देखिए संस्कृति के अंदर क्या चीज़ें आती हैं, कल्चर बनता किन से है?
हम्म। हम्म।
खान पान से, विचारों से, रिलीजन उसका एक बहुत बड़ा रोल है उसके अंदर।
जी। जी।
तो जैसा कि मैंने अभी पहले स्वीपिंगली आपके साथ बात की थी कि बुद्धिज़्म ट्रेवल किया, बुद्धिज़्म ट्रेवल किया यहाँ से विश्व के अन्य क्षेत्रों में।
हम्म। हम्म।
फिर आप देखिए हिंदुस्तान के अंदर जो है बाकी के अन्य धर्म हिंदुस्तान के अंदर वो आए, तो क्या हुआ वहाँ पर जब आदान प्रदान हुआ विचारों का, तो बहुत सारे मिक्सचर से एक नई तरह का कल्चर निकल के आता है। आर्किटेक्चर में इसको देखने को मिलता है। केरला के अंदर अगर आप जाएं या बांग्लादेश के अंदर मस्जिद जो है वो बनी हुई है पूरा वुडन उससे, तो जो लोकल लोकली अवेलेबल मटेरियल है वो उसके साथ मिक्स हुआ, तो ये एक तरह से संस्कृति के आदान प्रदान का एक एग्जाम्पल है। Indo Islamic architecture, Indo Saracenic architecture, ये सारे उसके एग्जाम्पल हैं संस्कृति का एक दूसरे के साथ मिक्सचर का।
जी, तो ये तो बात हुई संस्कृति की। और मैम अगर हम अभी थोड़ा कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड की तरफ आएँ, अगर हम हाल फिलहाल की बात करें तो अ, कोरोना पेंडेमिक, ये जो महामारी रही, ये एक ऐसी महामारी रही और अगर हम बात करें अपनी जनरेशन की तो हमने किसी ने ऐसा सोचा नहीं था कि हम किसी महामारी को देखेंगे। हाँ, किसी ज़माने में सुना ज़रूर था कि एक ऐसी प्लेग महामारी आई थी या ये महामारी आई थी, लेकिन इसका अनुभव हम लोग अपने आँखों से या अपने स्वयं व्यक्तिगत तौर पर लेंगे ऐसा एक्सपेक्टेड नहीं था, लेकिन वो भी हमने देखा, पूरे विश्व ने देखा। तो पूरा विश्व इससे त्रस्त हुआ है। यहाँ पर हम ये जानना चाहेंगे कि इस ये बड़ी महामारी थी पूरे ग्लोबल लेवल पर, इससे पहले और कौन-कौन सी ऐसी महामारियाँ आई हैं जो विश्व ने झेला हुआ है या त्रस्त हुआ है मैम?
देखिए ग्लोबलाइजेशन का एक ये एस्पेक्ट है, कोरोना तो हम सभी ने अभी रिसेंटली झेला है, और कोरोना के अलावा अगर आप अभी
हम्म। हम्म। हम्म।
एग्जाम्पल है वो जो अटैक हुआ लेबनान पे, पेजर्स एकदम फट गए, तो वो कहाँ था, कहाँ उसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई, कहाँ किसने उसको किया, वो चाहे एक दूसरी चीज़ है कि वो स्पेकुलेशन का विषय है, पर वो भी ग्लोबलाइजेशन का एक एग्जाम्पल है।
हम्म।
रही बीमारियों की बात, तो बीमारी जो है जब एक जगह से यात्री दूसरी जगह गए तो जिस तरह से कोरोना है उस तरह से पहले समय में भी बीमारी एक जगह से दूसरी जगह यात्रियों के साथ ट्रेवल की है। एक वक्त में इतिहास में कहा जाता था कि अगर फ्रांस को छींक आती है तो पूरे यूरोप को जुकाम हो जाता है, कोल्ड हो जाता है।
हम्म।
आज की डेट में यह है कि कहीं पर भी कुछ जरा सा भी कुछ हुआ, फॉर एग्जाम्पल मंकी पॉक्स आया, आज हर देश एकदम अलर्ट मोड पे आ गया, कहीं हमारे यहाँ ना आ जाए।
हम्म।
क्यों?
हम्म।
वैश्विक आवाजाही बहुत ज़्यादा बढ़ गई है।
जी।
और प्राचीन काल में अगर हम इसकी बात करते हैं, सोलहवीं शताब्दी में एक चेंज आता है।
हम्म।
क्या चेंज आया कि अमेरिका में जो है यूरोपियंस, यूरोप के अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद यूरोप के अंदर लाइफ स्थिति बेहतर हुई, लेकिन उसके साथ ही साथ कुछ चैलेंजेस थे, जैसे धार्मिक टेंशन्स थी वहाँ पर काफ़ी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक और वहाँ की चीज़ है कि जो उस समय में एक कानून था कि जो बड़ा बेटा होता था उसको ही माता-पिता की संपत्ति मिलती थी। अब छोटा एम्बिशियस है तो वो क्या करेगा? तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिन्होंने लोगों को एनकरेज किया।
हम्म।
और एक है हमारी उत्सुक मनुष्य के उत्सुकता, इंक्विजिटिव नेचर, जो आज जंगलों से हमें यहाँ कि यहाँ आप और हम बैठ कर के स्टूडियो में बात कर पा रहे हैं, यहाँ तक खींच करके लेके आया।
हम्म। जी। हाँ। हम्म। जी। हम्म।
तो ये जो हमारे इंक्विजिटिवनेस है, नए क्षेत्रों की खोज, क्या दुनिया ऐसी ही है या कुछ और भी है?
हम्म। हम्म।
तो अमेरिका की जब खोज होती है और यूरोपियंस को अमेरिका का पता लगा, तो अब था कि वो तो एकदम प्योर धरती थी।
हम्म। हम्म।
वहाँ के जो एबोरिजिनल्स थे, वहाँ की जो जनजातियाँ थी जो अपना जीवन जी रही थी, उनके साथ इनका इंटरेक्शन होता है।
हम्म। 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 राइट।
सबसे पहला इंटरेक्शन था, स्पेनिश लोग काफ़ी गए, पुर्तगाली गए वहाँ पर।
हम्म। हम्म।
तो इन्होंने क्या किया कि वहाँ की जो जनजातियाँ पूरा अपने नेचर के साथ एट्यून्ड जीवन जी रही थी, वो जो है उनके साथ इनका आदान प्रदान होता है।
हम्म।
इन्होंने बंदूकें दिखाई उन्हें सब।
हम्म।
लेकिन और इसके साथ ही साथ अगर आप याद करें, बहुत सारी मूवीज़ बनी है गोल्ड रश के ऊपर।
हम्म। हम्म।
तो यूरोपियंस को वहाँ पर लगता था बहुत सोना और चांदी बहुत है वहाँ पर।
सोना बहुत है, जी।
गोल्ड रश पर बहुत मूवीज़ बनी है।
हाँ।
और अल डोराडो तो के साथ तो जुड़ी हुई बहुत सारे मिथ्स है, किंवदंतियाँ हैं कि ये तो सोने का शहर है।
हम्म।
और जो चांदी मिली वहाँ से, वो चांदी जब यूरोपियंस अपने यहाँ लेकर के गए तो उसने तो यूरोप को रिच कर दिया बहुत ज़्यादा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इससे एक नुकसान भी हुआ, बहुत बड़ा नुकसान।
ओके। हम्म।
अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, स्पेनिश पहुँचे, जैसा कि आप यहाँ स्लाइड में देख सकते हैं, ये यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है इधर स्क्रीन पर।
हम्म। जी। हम चाहेंगे हम चाहेंगे कि ये प्रेजेंटेशन स्क्रीन पे दिखाई जाए।
तो यहाँ स्क्रीन पर जो है अभी आता है, तो यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर अरावाक जनजाति जो है, ये जिसको आज हम कैरेबियन आइलैंड है कहते हैं, बहामास, वहाँ पर जब ये स्पेनिश लोग पहुँचे तो ये ज़रूर कहा जाता है कि बंदूकें तो फिर भी वो लोग खरीद सकते थे या छीन सकते थे, उनको रेजिस्ट कर सकते थे, पर उस चेचक का क्या करें जिसके लिए उनके अंदर रेजिस्टेंस थी ही नहीं।
हम्म। जी। हम्म। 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 जी।
अगर यदि स्क्रीन में यहाँ दिखाया जाए,
यहाँ पर हम निवेदन करेंगे स्क्रीन पे ये प्रेजेंटेशन दिखाएँ।
अब आप ये देखिए, ये जो है ये, ये यहाँ पर पड़ता है, ये, ये इधर छोटे छोटे आइलैंड्स है, यहाँ पर थी अरावाक।
जी। हम्म।
अब ये जो है इन्होंने क्या किया, यूरोपियंस ने, स्पेशली पुर्तगाली स्पेनी जब वहाँ पहुँचे तो इन्होंने जो है उन जगहों को अपना उपनिवेश बनाना चालू किया।
हम्म। हम्म।
अरावाक्स जो थे, जितना उन्होंने बंदूकों ने नहीं मारा, वो चेचक ने उनको ख-, खत्म कर दिया।
हम्म। मारा।
कोरोना के साथ भी यही हुआ, उस समय हमारे अंदर बॉडी में रेजिस्टेंस थी नहीं, तो ये हु-, तो इस तरह से रेजिस्टेंस डेवलप होने में टाइम लगता है।
ओके। जी। हम्म, हम्म। हम्म।
अब यहाँ पर क्या होता है, जब इन्होंने अमेरिका को अपना उपनिवेश बनाया और इनके साथ-साथ वहाँ पर जो है चेचक के कीटाणु भी अंदर प्रवेश करते हैं।
हम्म।
अब स्टार्ट होता है, यहाँ आप देख सकते हैं चित्र में कि
मैम यहाँ पर हम आपसे ये बता दें कि हमारे पास तकरीबन दो मिनट का समय और शेष है सत्र के लिए।
हाँ जी, तो चलिए इसके बाद हम इस सत्र को यहीं पर समाप्त करेंगे।
जी। हम्म।
एक स्लाइड है कि यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो उपनिवेश बनाने चालू किए, अब उपनिवेशों में काम करने के लिए इन्हें लोग भी चाहिए, तो ये लोग फिर पहुंचे कहाँ, अफ्रीका, और गुलामों की खरीद फरोख्त स्टार्ट होती है।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म।
ये है 1851 का चित्र, इसमें देख सकते हैं। देखिए इसमें हैट लगाए हुए सजे धजे ये व्यक्ति खड़े हैं, यहाँ महिलाएं भी खड़ी हैं, ये इनका खरीदार इन्हें देख रहा है कि किसको खरीदूं।
हम्म। हम्म। ओके।
यहाँ बच्चा भी खड़ा है गुलामों की इस कतार में बिकने के लिए।
हम्म।
तो यहाँ पर स्लेवरी भी स्टार्ट होती है।
हम्म।
तो हम देख सकते हैं कि, अ, जो और इसके साथ क्या हुआ कि अमेरिका से की तरफ बहुत सारे यूरोपीय, आप चित्र में यहाँ देख सकते हैं कि भरा हुआ जहाज है, ये लोग जा रहे हैं, ये अमेरिका की तरफ रवाना होते हुए अप्रवासी हैं।
हम्म। हम्म।
क्यों?
ओके।
क्योंकि इन्हें बेहतर भविष्य दिखाई दे रहा था कि वहाँ पर हम उस बिल्कुल प्योर लैंड है, उसको अब हम कैसे उसका दोहन करें।
हम्म। हम्म।
वहाँ पर कॉटन उगाई, वहाँ चीनी के उत्पादन के लिए इनको खेती करनी थी, तो वहाँ पर इन्होंने अफ्रीका से लोगों को ला करके बसाना चालू किया।
हम्म। हम्म।
तो हम ये कह सकते हैं कि ये देखिए जो, अ, ये उपनिवेशवाद है उसकी शुरुआत यहीं से होती है।
हम्म।
और इसके अंदर तीन बड़े महत्वपूर्ण तत्व आते हैं, व्यापार, श्रम और पूंजी, जो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे।
हम्म।
अब यहाँ पर ये एक स्लाइड है, इसमें आप देख सकते हैं, देखिए किस तरह से कई, ऐसा लगता है कि फुट्टा रख करके इसको बॉर्डर को बनाया गया है, जबकि नेचुरल तो ऐसा होता नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
तो यूरोपीय जो थे जब उपनिवेशों की होड़ में पहुँचे एक जगह से दूसरी जगह, तो 1885 में आखिरकार में बर्लिन में इन्होंने बैठक की आपस में कि अब हम एरिया को बांटते हैं, और इस तरह से ये अननेचुरल बाउंड्रीज निकल करके आई।
हम्म। हम्म हम्म। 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 जी, तो ये आपको पता चला कि किस तरह से उपनिवेशवाद शुरू हुआ, कहाँ से शुरू हुआ, और हम इसके बारे में और अधिक बात ज़रूर करते, लेकिन समय हमें बिल्कुल अनुमति नहीं दे रहा है हम इस सत्र को आगे बढ़ाएँ। लेकिन हाँ, किसी और सत्र में हम ज़रूर इसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हम इस सत्र को यहीं पर समाप्त करना चाहेंगे। लेकिन जाने से पहले हरिता मैम, हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं।
Thank you so much, thank you so much.
Thank you so very much ma'am, आप स्टूडियो आए, आपने इतने अच्छे तरीके से पूरा चैप्टर हमारे सभी स्टूडेंट्स तक पहुंचाया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अपने सभी देखने वालों का धन्यवाद करना चाहेंगे हम, और आप सभी को बता दें कि एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं और ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव Interaction के साथ हाजिर होंगे जो कि मैथमेटिक्स के टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है। हमारा आज का टॉपिक रहेगा some applications of trigonometry part second, और ये चार बजे का समय रहेगा हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम का, जिसमें आज आखिरी दिन है और एनिमेशन पर हम बात कर रहे हैं। हमारा थीम है animation as digital resource for teaching and learning. पाँच बजे सहयोग सत्र लेकर आएंगे और साढ़े पाँच बजे का समय हमारे विशेष सत्र का नीपा का, जिसमें हम स्कूल हेड से बात करते हैं। और अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दें अनुमति, आप यूं ही हमारे साथ बने रहें। नमस्कार।